हमारा भी मकसद सिर्फ MVA से गठबंधन को लेकर बोले AIMIM नेता वारिस पठान। AIMIM नेता वारिस पठान ने कहा कि maharashtra में एक दो महीने में विधानसभा के चुनाव हो जाएँगे। उन्होंने कहा कि AIMIM अपनी पूरी ताकत के साथ चुनाव लड़ेगी। maharashtra में विधानसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियाँ अपने अपने हिसाब से रणनीति बनाने में जुटी हैं। प्रदेश में असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी AIMIM भी विधानसभा का चुनाव पूरी ताकत से लड़ने का दावा करती नजर आ रही है। पार्टी के नेता वारिस पठान ने एक बार महाविकास अघाड़ी के साथ मिलकर चुनाव लड़ने की इच्छा जताई है। उन्होंने ये भी कहा कि MVA से इस बारे में बातचीत चल रही है। maharashtra में चुनाव को लेकर AIMIM नेता वारिस पठान ने कहा, maharashtra में जल्द ही विधानसभा चुनाव होने जा रहे हैं। एक दो महीने में चुनाव हो जाएँगे। हम भी लड़ेंगे और AIMIM अपनी पूरी ताकत के साथ चुनाव लड़ेगी। हमारा भी मकसद बीजेपी को हराना है, वारिस पठान। पीटीआई के मुताबिक AIMIM नेता ने कहा, हमारा भी मकसद सिर्फ बीजेपी को हराना है। हमारे नेता इम्तियाज जलील ने महाविकास अघाड़ी के साथ बातचीत की है। उन्होंने कहा कि अगर आपका इरादा भी बीजेपी को हराना है तो आइए हम साथ मिलकर कांधे से कांधा मिलाकर लड़ते हैं। इम्तियाज भाई ने उनको लेटर भी दिया है। गेंद अब उनके पाले में है, वारिस पठान। उन्होंने आगे कहा, हम उनके साथ बातचीत कर रहे हैं और गेंद अब उनके पाले में है। उनका फर्ज बनता है कि वो आएं और चर्चा करें। चर्चा तो होनी चाहिए ना। संविधान ने जितना अधिकार कांग्रेस, राष्ट्रवादी, समाजवादी को दिया है, उतना ही अधिकार AIMIM को भी है। हम तो पूरी ताकत से लड़ेंगे और इंशाअल्लाह हमको उम्मीद है कि लोग बहुमत से नवाजेंगे। maharashtra में विधानसभा चुनाव की घोषणा से पहले महाविकास अघाड़ी के घटक दलों के बीच कई दौर की बैठक हो चुकी है। हालाँकि अब तक सीट बंटवारे के मुद्दे पर बातचीत नहीं बनी है। बता दें, maharashtra में इसी साल विधानसभा के चुनाव होने हैं। हालाँकि अभी तक चुनावी कार्यक्रम की घोषणा नहीं की गई है। कुछ दिन पहले निर्वाचन आयोग की टीम चुनाव की तैयारियों का जायजा लेने के लिए maharashtra दौरे पर थी। जल्द ही चुनाव की तारीखों की घोषणा होने की उम्मीद है।